नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे सुबेक्स लिमिटेड के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और जिन हमारे रिटेल इन्वेस्टर भाई और बहनों ने इस शेयर को काफ़ी अपर प्राइस में खरीदा है उन्हें अब इस शेयर के साथ क्या करना चाहिए, इससे निकल जाके लॉस बुक कर देना चाहिए या अभी भी पोजीशंस अपनी होल्ड करने होल्ड करके रखनी चाहिए, सारा जो है हम आपके लिए क्लियर कर देंगे, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। तो गाइस, सबसे पहले जो है कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो कंपनी का स्टॉक ना ही ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस, लेकिन कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी की सारी नेगेटिव में गाइस। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी ज़्यादा जो है वीक है गाइस। सो गाइस, आपको पता है हमने आपको कहा था जब इस शेयर में कंटिन्यूसली जो है अपर सर्किट लग रहे थे और न्यूज़ आउट हुई थी कि सुबेक्स लिमिटेड जो है रिलायंस जियो के साथ पार्टनरशिप करेगी फाइव जी स्पेक्ट्रम से रिलेटेड, तो हमने आपको कहा था कि इस शेयर में आप जितनी जल्दी हो सके अपना Profit बुक करके निकल जाइए, क्योंकि में आपको बहुत ही जल्द जो है सेलिंग देखने को मिलेगी। तो गाइस, मैं आपको यही राय दूंगा, आप जो है सुबेक्स लिमिटेड पे जो है बुलिश मत रहिए अब ज़्यादा, क्योंकि अब जो है आप देख सकते हैं कितनी हाई क्वांटिटी में जो है सेलिंग हुई है, जो पे जो यहाँ पे एक सेल की कैंडल बनी है अपर लेवल पे। तो मैं आपको यही राय दूंगा, यहाँ पे अभी जो है हमें गिरावट देखने को मिलेगी। और अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ आ रही है गाइस कंपनी से रिलेटेड वो ये है, इन्होंने जो बालाजी यूनिवर्सिटी पुणे में उनके साथ जो है एक एमओयू साइन किया है कुछ प्रोजेक्ट करिए जो है यूनिवर्सिटी के साथ, लेकिन वो उतना भी बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है जिससे हमें कंपनी में आने वाले टाइम में बहुत तगड़ा कन्विक्शन देखने को मिलेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आपको ऐसा ही एक रेंज बाउंड मोमेंटम इस शेयर में देखने को मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पे जो है थर्टी एट थर्टी नाइन के टारगेट आने वाले महीनों में देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप लोग इस शेयर में जो है इन्वेस्टेड है और आप लोग जो है इस शेयर में अपनी पोजीशन होल्ड करके रखना चाहते हैं तो मैं आपको यही राय दूंगा, ज़्यादा आप लोग जो है कन्विक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ज़्यादा आप उम्मीदें भी मत रखना गाइस। पर्सनली हमें कंपनी काफ़ी वीक लगती है, फंडामेंटली कंपनी पे डेप्ट भी बढ़ते जा रहा है, कंपनी का जो सेल्स है वो हर क्वार्टर में जो है गिरती जा रही है, कंपनी के बीटा में भी काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, कंपनी के आरएसआई इंडिकेटर भी इसमें एक बेरिश ट्रेंड हमें शो करे। तो मैं आपको यही राय दूंगा जो है इस शेयर पे आप ज़्यादा बुलिश मत रहिए, ये शेयर आपको ज़्यादा जो है कन्विक्शन देगा नहीं आने वाले टाइम में। तो गाइज़ यहाँ पे थर्टी का स्टॉप लॉस लेके आप जो है थर्टी नाइन के टारगेट आपको आने वाले टाइम में देखने को मिल सकते हैं गाइज़। लेकिन मैं आपको अभी भी कहूँगा आप जो इस शेयर पे बुलिश मत रहिए, पर्सनली हम खुद भी इस शेयर पे बुलिश नहीं है। ये शेयर आपको जो है ऐसा ही एक वीक सेंटीमेंट जो है दिख-, दिखाएगा और आपको जो है ज़्यादा पैसा इस शेयर में नहीं बनेगा। तो गाइज़ इस शेयर को जो है अवॉइड कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।